Hello guys, welcome to my channel wifi concept. तो आप सभी को हमारे चैनल wifi concept में स्वागत है। तो गाइज आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में साइंस से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण topic, और topic का नाम है आपका रासायनिक फार्मूला या फिर Chemical_Formula या केमिकल कंपाउंड भी बोल सकते हैं आप लोग, ठीक है। जिसमें कि हम लोग 50 महत्वपूर्ण रासायनिक फार्मूला, उसका रासायनिक नाम, उसका साधारण नाम, ठीक है, और उसका दूसरा नाम भी अगर कुछ होगा तो वो भी देखेंगे, उसका निर्माण कहाँ से हो रहा है या फिर वह जो है उसका उपयोग क्या है, वो कहाँ पाया जाता है, ठीक है। इस तरह से जो कुछ भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में जो बनते हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो कुछ क्वेश्चन उस फॉर्मूले से उठ सकते हैं वो सारे मैं यहाँ पर इंक्लूड कर दिया हूँ, ताकि आपका जो है कोई भी एग्जाम के लिए अगर क्वेश्चन उससे पूछा जाए तो छूटे ना, ठीक है। और मैं बता दूं कि आपका जो है कोई भी प्रकार का किसी भी प्रकार का एग्जाम हो उसमें आपका रासायनिक फार्मूला या रासायनिक यौगिक से एक ना एक क्वेश्चन गारंटी के साथ आपको जो है देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, जैसे कि मैं यहाँ पर लिखा हूँ खाने का सोडा, तो खाने का सोडा का दूसरा नाम क्या है, बेकिंग पाउडर है। इसका रासायनिक नाम क्या होता है, सोडियम कार्बोनेट। इसका जो है सूत्र क्या होता है, N A H C O three, ठीक है। इसी तरह मीथेन का दूसरा नाम क्या है, मार्श गैस, इसका फार्मूला सी एच फोर। या पाया कहाँ जाता है, दलदली क्षेत्रों में या फिर धान के खेतों में, ठीक है, या फिर घरेलू वातावरण, पशु वातावरण में। तो ये इस तरह से यहाँ पर मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, ठीक है। और मैं बता दूं कि यह जो है सभी Competitive Exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं, ठीक है। और topic जैसे ही ख़त्म होगा आपके लिए एक मैं महत्वपूर्ण 20 क्वेश्चन का सेट इंक्लूड कर दिया हूँ, और वो जो सेट है जिसमें कि 20 क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन जो है आपसे करवाए जाएंगे वो जो है इसी topic से रिलेटेड होंगे, ठीक है। जैसे ही 50 महत्वपूर्ण फार्मूले खत्म होंगे आपका सेट स्टार्ट हो जाएंगे, और उसमें सेट में 20 क्वेश्चन है और आपको वो बीसों क्वेश्चन खुद से लगाना है, ठीक है। मैं सिर्फ यहाँ पर टपाऊंगा, ठीक है, और आप लोग को जो है खुद से लगाना है और मैं आंसर अंत में बता दूंगा, तो ताकि आप लोग को पता चले कि जो जो आप 50 क्वेश्चन पढ़े हैं, 50 फार्मूले पढ़े हैं, वो अच्छे से पढ़ पाए भी हैं या नहीं, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से इसीलिए ध्यान से देखिएगा और अंत में जो है सेट को अच्छे से लगाइएगा, ठीक है। तो चलिए आप लोग का ज़्यादा समय न लेते हुए सबसे पहला फार्मूला आज स्टार्ट करते हैं, जो कि है आपका लफिंग गैस, ठीक है। लफिंग गैस जिसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, लफिंग का मतलब क्या होता है, हंसाना, ठीक है। तो लफिंग गैस को हम लोग हंसाने वाली गैस भी बोलते हैं, ठीक है। लफिंग गैस को क्या बोलते हैं, हंसाने वाली गैस बोलते हैं, ठीक है। और इसका जो होती है नाम, रासायनिक नाम, वह होती है नाइट्रस ऑक्साइड। इसको नाइट्रस ऑक्साइड बोलते हैं, इसका रासायनिक नाम है नाइट्रस ऑक्साइड। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो फॉर्मूला होता है एन टू ओ, ठीक है। एन टू ओ का मतलब होता है नाइट्रस ऑक्साइड। तो लफिंग गैस का दूसरा नाम क्या है, हंसाने वाली गैस। इसका रासायनिक नाम क्या है, तो नाइट्रस ऑक्साइड। इसका रासायनिक फॉर्मूला क्या है, तो एन टू ओ। आप लोग ध्यान में रखिएगा एन टू ओ, क्योंकि बहुत बच्चे कन्फ्यूजन कर जाते हैं। एक होता है एन ओ, इसको बोलते हैं नाइट्रिक ऑक्साइड। एक होता है एन ओ टू, इसको बोलते हैं नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है। लेकिन एन टू ओ जो होता है इसको बोलते हैं हम लोग नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। क्या बोलते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड। और यही जो है लफिंग गैस है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो अगला है आपके पास ब्लीचिंग पाउडर।
ठीक है, ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर अक्सर आप लोग जो है एग्जाम में देखे होंगे ब्लीचिंग पाउडर से क्वेश्चन, और आते ही आते हैं ब्लीचिंग पाउडर से क्वेश्चन। तो आप लोग को ध्यान में रखना है इसको और अच्छे से आप लोग देखिए ब्लीचिंग पाउडर के बारे में, ठीक है। तो ब्लीचिंग पाउडर का जो दूसरा नाम है विरंजक चूर्ण है, ठीक है, यानी कि ब्लीचिंग पाउडर को ही विरंजक चूर्ण बोलते हैं या फिर विरंजक चूर्ण को ही ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं। तो आप लोग को ध्यान में रखना है कि अगर ब्लीचिंग पाउडर दे दे और ऑप्शन में रहे विरंजक चूर्ण तो उसी को मारना है, या फिर विरंजक चूर्ण दे दे और ऑप्शन में रहे ब्लीचिंग पाउडर तो ब्लीचिंग पाउडर को आंसर करना है, ठीक है। वहाँ पर किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन नहीं लेना है, ठीक है। और इसका रासायनिक सूत्र की बात करें तो इसका रासायनिक सूत्र होता है C A O C L two, ठीक है। इसका रासायनिक फॉर्मूला क्या होता है, C A O C L two, ठीक है। कभी कभी कन्फ्यूजन करने के लिए क्या कर देता है एग्जामिनर, कभी कभी कि C A O C L two को थोड़ा सा तोड़ के देता है ऐसे, जैसे कि सी ए ओ कर देगा, ठीक है, और C A O C L, ठीक है, सी ए को बाहर में रखेगा, ओ सी एल को अंदर कर देगा ब्रैकेट का, सी एल को बाहर कर देगा। तो कुछ नहीं, बस यही फार्मूला है, सिर्फ सी एल जो यहाँ पर दो सी एल था, सी एल टू, एक सी एल को क्या किया बाहर कर दिया और ओ सी एल को अंदर कर दिया, ठीक है। तो आप लोग किसको ध्यान में रखना है, इसका यह सूत्र भी क्या है, विरंजक चूर्ण का ही है, और यही बनता है लास्ट में सी ए ओ, और जैसे ही सी एल को अंदर करेंगे तो सी एल टू हो जाएगा, ठीक है। तो C A O C L two या फिर C A C O C L और ब्रैकेट के बाहर सी एल भी दे दे तो यह जो होता है ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र होता है, ठीक है। किसका सूत्र होता है, ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र होता है। और एक चीज़ इससे और भी जुड़ा हुआ है कि इसका उपयोग, तो इसका उपयोग कहाँ होता है, तो ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग आप लोग अक्सर देखते होंगे कि कहाँ पर करते हुए, कीटनाशक के रूप में, कीटाणु मारने के लिए इसका ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग जो है कीड़े मकोड़े को मारने के लिए किया जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो नेक्स्ट है आपके पास जल गैस, और जल गैस को इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं, वाटर गैस बोलते हैं, ठीक है। जल गैस को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, वाटर गैस बोलते हैं। और यह एक प्रकार की क्या है, ईंधन है, ठीक है। यह एक प्रकार की फ्यूल है, ईंधन है, और इसका जो होती है निर्माण वह होती है कोयले की खदान में, ठीक है। जल गैस कहाँ बनते हैं, तो कोयले की खदान में बनते हैं। और इसका रासायनिक सूत्र क्या है, तो C O plus H two, ठीक है। C O plus H two, C O को बोलते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, जो कि एक पॉल्यूटेंट है, प्रदूषक है, और एच टू को बोलते हैं हाइड्रोजन गैस, ठीक है। जब सी ओ और प्लस एच टू दोनों मिल जाते हैं आपस में तो उसको बोला जाता है सम्मिलित रूप से जल गैस। तो आप लोग को याद रखना है कि जल गैस किसे बोल क्या है, तो यह एक प्रकार का ईंधन है। इसका निर्माण कहाँ से होता है, तो कोयले की खदान से होता है। और इसका रासायनिक सूत्र क्या है, तो सी ओ प्लस एच टू। और कई बार एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप लोग ध्यान में रखिएगा। जितने भी मैं इंक्लूड किया वो सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं और सभी कहीं ना कहीं कोई ना कोई एग्जाम में पूछे गए हैं, क्योंकि हर एक एग्जाम में आपका फॉर्मूला से क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं, ठीक है। या फिर कभी ऐसे पूछता है सी जल गैस का सूत्र क्या है, तो सी ओ प्लस एच टू, या क्या है, तो एक प्रकार की ईंधन है। किसी तरह भी आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, तो हर तरह से आप लोग को प्रिपेयर रहना है और वीडियो को अच्छे से देखिए ताकि अंत में जो सेट हुए सेट में इंक्लूड किया हो उसको अच्छे से लगा पाइएगा, ठीक है।
नेक्स्ट आपका प्रोड्यूसर गैस, ठीक है। प्रोड्यूसर गैस भी एक प्रकार का ईंधन है, ठीक है। प्रोड्यूसर गैस क्या है, तो प्रोड्यूसर गैस भी एक प्रकार का ईंधन है और इसको जो है सूत्र होता है C O plus N two, ठीक है। C O plus N two को बोलते हैं प्रोड्यूसर गैस। कन्फ्यूजन मत मत होइएगा, वहाँ पर था एक वाटर गैस जिसको बोलते थे C O plus H two, उसमें हाइड्रोजन गैस जुड़ा हुआ था कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ। और यहाँ प्रोड्यूसर गैस में क्या होता है कि carbon monoxide plus nitrogen gas जुड़ जाता है, एन टू जुड़ जाता है। तो जैसे ही कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस आपस में मिल जाते हैं तो सम्मिलित रूप को उसको बोलते हैं प्रोड्यूसर गैस, ठीक है। तो प्रोड्यूसर गैस क्या है, एक प्रकार की ईंधन है और इसका रासायनिक सूत्र क्या है, तो C O plus N two है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अगला है कली चूना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्योंकि बहुत बार आपसे पूछा गया है। कली चूना जो होता है इसको बोलते हैं वैसा चूना है या जिसको पानी में डालने के बाद क्या होता है, गर्म पानी को गर्म कर देता है और जो है भाप निकलने लगता है, ठीक है। कली चूना में इसका जो है आपको बोल सकते हैं, इसको चूना पत्थर भी बोल सकते हैं, ठीक है। कली चूना को चूना पत्थर भी बोल सकते हैं। तो कली चूना को हम लोग क्या बोल सकते हैं, चूना पत्थर, यानी कि कली चूना का दूसरा नाम है चूना पत्थर, या फिर चूना पत्थर को ही कली चूना बोलते हैं, ठीक है। इसका रासायनिक नाम क्या होता है, तो कैल्शियम ऑक्साइड होता है और रासायनिक सूत्र क्या है, तो कैल्शियम ऑक्साइड का होता है सी ए ओ, ठीक है। कैल्शियम और ऑक्सीजन यानी कि सी ए ओ को बोलते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, और यही होता है कली चूना या चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र, ठीक है। और इसका रासायनिक नाम है कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है। और यह जो होती है, एक चीज़ ध्यान में रखिएगा आप लोग, ज़रूर ध्यान में रखिएगा, ज़रूर कॉपी में नोट कीजिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। इसको बोला जाता है बिना बुझा हुआ चूना। क्या बोला जाता है, बिना बुझा हुआ चूना बोला जाता है, ठीक है। बिना बुझा हुआ चूना बोला जाता है, तो आप लोग को ध्यान में रखना है। बीझा बिना बुझा हुआ चूना किसे बोलते हैं, तो कली चूना को बोलते हैं, ठीक है। या फिर बिना बुझा हुआ चूने किसे चूना किसे बोलते हैं, तो कैल्शियम ऑक्साइड को बोलते हैं, ठीक है। और यह जो है आपका कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि बिना बुझा हुआ चूना किसे कहते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अब है आपका भखरा चूना, ठीक है। देखिए एक्चुअली में भखरा चूना का निर्माण कैसे होता है, मैं यहाँ पर एक फार्मूला के थ्रू, रिएक्शन के थ्रू बता देता हूँ, अभिक्रिया के थ्रू, जो कि आपके कभी कभी पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए बिना बुझा हुआ चूना सी ए ओ, ठीक है, को जैसे ही पानी में मिला देते हैं, ठीक है, यानी कि एच टू ओ के साथ जल के साथ मिला देते हैं, तो क्या बन जाता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है, यानी कि C A O C A into O H का हॉल टू बन जाता है, प्लस कुछ हीट रिलीज हो जाता है, ठीक है। क्या होता है, हीट रिलीज हो जाता है, ठीक है। तो कैल्शियम ऑक्साइड को जैसे ही जल के साथ अभिक्रिया करते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो बन जाता है, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को ही हम लोग क्या बोलते हैं, भखरा चूना बोलते हैं, ठीक है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को ही भखरा चूना बोलते हैं, और इसमें जो है कुछ हीट रिलीज हो जाता है, इसलिए इस अभिक्रिया को बोलते हैं हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, या फिर इंग्लिश में बोले तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। कोई भी रिएक्शन में अगर हीट रिलीज हो तो उसको बोलते हैं हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, यानी कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है।
और आपका जो है भखरा चूना जो है आप कहाँ पर उपयोग करते हैं? तो भखरा चूना का हम लोग दीवार को पोतने में उपयोग करते हैं, ठीक है, दीवार को पेंट करने में, क्योंकि जैसे है कली चूना, इसी को जल में डालते हैं तो भखरा चूना बनता है और भखरा चूना को ही हम लोग दीवार में पेंट करते हैं, ठीक है। इससे रिलेटेड देखते हैं और यहाँ पर क्या क्या क्वेश्चन है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, भखरा चूना को बुझा हुआ चूना बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि जैसे ही पानी में मिला देते हैं कली चूना को, ठीक है, बिना बुझा हुआ चूना को, तो उस वह भखरा चूना बन जाता है और उसी को बोलते हैं हम लोग बुझा हुआ चूना, ठीक है। इसका सूत्र फार्मूला रासायनिक नाम क्या है, तो इसका रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इसका रासायनिक नाम है। और इसका फार्मूला की बात करें तो वह होता है सी ए इंटू ओ एच का होल टू, ठीक है, सी ए इंटू ओ एच का होल टू, जिसको बोलते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो आप लोग ध्यान में रखिएगा कि भखरा चूना को क्या बोलते हैं, बुझा हुआ चूना बोलते हैं, जिसका रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और इसका सूत्र होता है सी ए इंटू ओ एच का होल टू, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो नेक्स्ट आपके पास संगमरमर, ठीक है, संगमरमर देखिए बहुत अच्छा topic है, तो ये आपका जो बहुत अच्छा यौगिक है संगमरमर। संगमरमर का रासायनिक नाम होता है आपका कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, और इसका सूत्र क्या होता है, तो कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री। आप लोग को याद रखना है कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र क्या होता है, सी ओ सी ओ थ्री। तो संगमरमर का रासायनिक नाम क्या हो गया, कैल्शियम कार्बोनेट, और इसका सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री। तो आप लोग से कभी पूछा जाए कि संगमरमर किसे कहते हैं, तो कैल्शियम कार्बोनेट को बोलते हैं, आप लोग को वहाँ पर जवाब देना है। या फिर कैल्शियम कार्बोनेट क्या है, तो यह संगमरमर है। और बता दूं कि कैल्शियम कार्बोनेट को ही, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट को ही हम लोग मार्बल भी बोलते हैं, मार्बल भी बोलते हैं। और मार्बल आप लोग को पता होगा कि हम लोग घर में यूज करते हैं फर्श में लगाने के लिए, ठीक है, फर्श में बिछाने के लिए मार्बल का प्रयोग करते हैं, जिसे हम लोग कार-, कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं, ठीक है। और यह बहुत ही चमकीला होता है, ठीक है, यह बहुत ही चमकीला होता है। चमकीला जब बोल रहा हूँ तो इससे एक रिलेटेड एक और क्वेश्चन उठता है कि जो अभी हम लोग भखरा चूना पड़े थे, जिसको भी बुझा हुआ चूना बोलते हैं, सी ए ओ एच का हॉल टू, जब उसको हम लोग पोत देते हैं दीवार में तो वह क्या करता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है, एयर के साथ कार्बन डाइऑक्साइड जो रहता है उसके साथ अभिक्रिया कर लेता है। सी ए ओ एच का हॉल टू बगरा चूना कार्बन डाइऑक्साइड के अभि साथ अभिक्रिया कर लेता है और इसी वजह से आप लोग देखे होंगे दीवार जब सूख जाता है तो उसमें ज़्यादा चमक आ जाता है, वाइट वाइट कलर का बहुत ज़्यादा चमक आ जाता है। तो ऐसा चमक क्यों आता है, क्योंकि वह कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कर लेता है और कैल्शियम कार्बोनेट बना देता है, ठीक है। और कैल्शियम कार्बोनेट तो जानबे करते हैं आप लोग कि बहुत ज़्यादा चमकीला होता है, ठीक है। आप लोग को पता होगा कि कैल्शियम कार्बोनेट बहुत ज़्यादा चमकीला होता है, जैसे कि अभी हम लोग बता चुके हैं संगमरमर और मार्बल को ही कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं, जो चमकीला होता है। तो वहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट का एक परत चढ़ जाता है, इस वजह से दीवार जो है चमकीला हो जाता है। तो इस बात को भी आप लोग को ध्यान में रखना है और नोट कर लेना है, ठीक है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्या है आपका।
नेक्स्ट है उजला थोथा, ठीक है। उजला थोथा बहुत बार आता है, कंफ्यूजन कर देता है। एक होता है उजला थोथा, एक होता है नीला थोथा, एक होता है हरा कशिश, ठीक है। तो ये सारे मैं आप लोग इस वीडियो में जो है सारा कुछ मैं इंक्लूड कर दिया हूँ ताकि सारा कंफ्यूजन दूर हो जाए, ठीक है। तो उजला थोथा जो होता है इसको दूसरा नाम है सफ़ेद कशिश। उजला से उजला मतलब क्या होता है? उजला मतलब सफ़ेद होता है। तो उजला थोथा को हम लोग बोलते हैं सफ़ेद कशिश बोलते हैं और इसका रासायनिक नाम होता है जिंक सल्फेट, ठीक है। यानी कि जिंक सल्फेट को ही हम लोग बोलते हैं उजला थोथा, ठीक है। तो जिंक सल्फेट को क्या बोलते हैं? उजला थोथा। इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो Z N S O four into seven H two O. Seven H two O जो है यह होता है आपका रिक्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर बोला जाता है इसको, ठीक है। रिक्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर इसमें कितना है? तो सेवन एच टू ओ है, ठीक है, सेवन है, ठीक है। तो आपका उजला थोथा को हम लोग क्या बोलते हैं? सफ़ेद कशिश। और इसका रासायनिक नाम क्या है? तो जिंक सल्फेट। और इसका जो सूत्र क्या होता है? तो Z N S O four into seven H two O, ठीक है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्या है। अब आ जाता है नीला थोथा। नीला थोथा किसे कहते हैं? तो नीला थोथा को हम लोग बोलते हैं तुतिया। नीला थोथा का दूसरा नाम क्या है? तुतिया है, ठीक है। तो आप लोग को कंफ्यूजन नहीं करना है, कभी दे दे कि तुतिया क्या है तो यह नीला थोथा है, या फिर इसी का जो है रासायनिक नाम कॉपर सल्फेट है। यानी कि अगर कॉपर का नाम आ रहा है तो कॉपर सल्फेट को बोलते हैं हम लोग नीला थोथा, ठीक है। इसका सूत्र क्या होता है? C U S O four into five H two O, ठीक है। तो नीला थोथा का रासायनिक सूत्र होता है C U S O four into five H two O और इसका जो है रासायनिक नाम कॉपर सल्फेट। तो नीला थोथा किसे बोलते हैं? तुतिया को ही नीला थोथा बोलते हैं और इसका रासायनिक नाम होता है कॉपर सल्फेट और इसका सूत्र होता है C U S O four into five H two. तो कभी भी एग्जाम में अगर पूछ दिया जाए नीला थोथा किसे कहते हैं तो कॉपर सल्फेट को बोलते हैं, ठीक है। या फिर फार्मूला देते तो फार्मूला को भी आप लोग टिक लगा सकते हैं, ठीक है। और आपसे पूछे सफ़ेद उजला थोथा किसे बोलते हैं तो आप लोग का पीछे ही बता दिया हूँ कि जिंक सल्फेट को बोलते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो हरा कशिश। हरा कशिश किसे बोलते हैं? तो हरा कशिश हम लोग फेरस सल्फेट को बोलते हैं, ठीक है। फेरस सल्फेट यानी कि फेरस मतलब क्या होता है? आयरन। कभी कभी आयरन सल्फेट भी दे देगा आपको, ठीक है। तो फेरस सल्फेट को हम लोग बोलते हैं हरा कशिश। और हरा कशिश का जो सूत्र होता है वह होता है F E S O four into seven H two O, ठीक है। F E S O four into seven H two O. तो हरा कशिश किसे बोलते हैं? फेरस सल्फेट को बोलते हैं और F E S O four इसका सूत्र है into seven H two O, ठीक है। तो आप लोग को जो है तीनों नाम में बताया, तीनों में कन्फ्यूजन नहीं होना है। कभी भी पूछे उजला थोथा तो आप लोग को जो है उजला थोथा की बात करें तो जिंक सल्फेट में मारना है, ठीक। अगर बोले आपको कि नीला थोथा, ठीक है, तो आप लोग को मारना है कॉपर सल्फेट में, ठीक। अगर बोले हरा कशिश तो आप लोग को मारना है फेरस सल्फेट में आंसर, ठीक है। तो आप लोग को तीनों में कन्फ्यूजन नहीं होना है। ऐसे में यहाँ पर अभी क्वेश्चन सेट जो इंक्लूड किया उसमें यह क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट आपका नौसादर। नौसादर किसे बोलते हैं? देखिए तो नौसादर का जो रासायनिक सूत्र होता है अमोनियम क्लोराइड। तो अमोनियम क्लोराइड को ही हम लोग क्या बोलते हैं? नौसादर बोलते हैं, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड की हम लोग क्या बोलते हैं? नौसादर बोलते हैं। और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो N H four C L होता है, ठीक है गाइज।
तो आप लोग को पता चल गया कि नौसादर किसे बोलते हैं, अमोनियम क्लोराइड का बोलते हैं, और इसका सूत्र क्या होता है, N H four C L, ठीक है। तो अक्सर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमोनियम क्लोराइड का सूत्र क्या होता है, ठीक है। नौसादर से तो पूछता ही है क्वेश्चन, लेकिन अक्सर आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि अमोनियम क्लोराइड का सूत्र क्या होता है। तो आप लोग को यहाँ पर बताना है N H four C L, ठीक है, N H four C L, ठीक है, और इसी को क्या बोलते हैं, नौसादर बोलते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है हमारे पास। तो नेक्स्ट है हमारे पास मीथेन। मीथेन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत बार यह क्वेश्चन आया है, और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है मैं सारे अभी इसी तुरंत क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो आप लोग वीडियो पर बने रहिएगा। तो मीथेन जो होता है इसको मार्श गैस भी बोलते हैं, ठीक है, इसे मार्श गैस भी बोलते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है, तो इसका सूत्र होता है सी एच फोर, ठीक है, सी एच फोर इसका होता है सूत्र, यानी कि मीथेन इसको बोलते हैं सी एच फोर को, ठीक है, और इसे हम लोग मार्श गैस भी बोलते हैं। अब देखिए यह कहाँ कहाँ मिलता है, ठीक है। तो आप लोग को बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि मीथेन गैस कहाँ कहाँ प्राप्त होता है। मीथेन गैस आपका सबसे पहला दलदली क्षेत्र में मिलता है। दलदली क्षेत्र का मतलब यह हुआ कि जहाँ पर आपका जो है कीचड़ वगैरह होता है, कीचड़ टाइप का क्षेत्र जो होता है वहाँ पर आपको मिलेगा। जैसे धान का क्षेत्र में आपको मिल जाएगा मीथेन गैस का निर्माण होता है। कोयला का खदान से भी मीथेन गैस का निर्माण होता है, ठीक है। और घरेलू पशु वातावरण से भी क्या होता है, मीथेन का निर्माण होता है। आपको याद रखना है घरेलू पशु वातावरण से मीथेन का निर्माण होता है। पशु वातावरण का मतलब देखिए गोबर गैस आप लोग सुने होंगे, गोबर गैस अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे उसको भी, मतलब नेक्स्ट जब वीडियो अपलोड करेंगे तो उसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो गोबर गैस जो होता है उसमें महत्वपूर्ण होता है मीथेन गैस, ठीक है। गोबर गैस में सबसे ज़्यादा मात्रा मीथेन गैस की होता है, तो इसलिए बोल रहा हूँ यहाँ पर मैं कि घरेलू पशु वातावरण से मीथेन गैस का निर्माण होता है, दलदली क्षेत्रों से मीथेन गैस का निर्माण होता है, ठीक है। तो मीथेन गैस को क्या बोलते हैं, मार्श गैस बोलते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है, सी एच फोर। इसका निर्माण कहाँ से होता है, दलदली क्षेत्रों से, धान के खेतों से, कोयले खदानों से और घरेलू पशु पशु वातावरण से, ठीक है। तो आप लोग को इतना ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्या है। अगला है खाने का सोडा। देखिए बहुत बार यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो खाने का सोडा को हम लोग क्या बोलते हैं, बेकिंग पाउडर बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, बेकिंग पाउडर। इसका रासायनिक मतलब खाने का सोडा का दूसरा नाम है, खाने वाली सोडा का दूसरा नाम है बेकिंग पाउडर, ठीक है। और इसका रासायनिक नाम क्या होता है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट इसका रासायनिक नाम होता है और इसका फॉर्मूला होता है N A H C O three, ठीक है। N A H C O three इसका फॉर्मूला होता है। तो खाने वाले सोडा जिसका घर में हम लोग खाना बनाने में उपयोग करते हैं, ठीक है, तो इसका रासायनिक नाम होता है बेकिंग पाउडर और इसका सॉरी गाइज इसका दूसरा नाम होता है बेकिंग पाउडर और इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट और इसका सूत्र क्या होता है N A H C O three. कंठस्थ कर लीजिएगा माइंड में, क्योंकि बहुत बार यह क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत बार, बहुत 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 बार यह क्वेश्चन पूछा गया है। और सोडियम N A H O three को ही हम लोग और एक मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं, तो इसका और भी नाम है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं कभी कभी, ठीक है। N H C O three को क्या बोलते हैं, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं और उसी को सोडियम बाइकार्बोनेट भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप लोग से पूछ दिया जाए कि बेकिंग पाउडर किसे बोलते हैं, तो बेकिंग पाउडर बोलते हैं खाने वाले सोडा को, ठीक है, या फिर बेकिंग पाउडर बोलते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट को, ठीक है। या फिर ऐसा पूछ दिया जाए कि खाने वाला सोडा को क्या बोलते हैं, तो बेकिंग पाउडर बोलते हैं, या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं, या फिर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बोलते हैं। उसका सूत्र क्या है, तो N A H C O three है, ठीक है। तो जो कुछ भी इससे क्वेश्चन बनता है आपका एग्जाम में वो सारे मैं यहाँ पर बता दिया हूँ। आप लोग को अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करना ना भूलिएगा और चैनल में को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो और भी अपलोड अपलोड करता रहूँगा, ठीक है। आप लोग जो है इसलिए बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अब आ जाता है वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा यानी कि वॉशिंग से पता चलता है धोने वाला, ठीक है। तो वॉशिंग सोडा को हम लोग धोवन सोडा भी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, धोवन सोडा भी बोलते हैं। वॉशिंग सोडा का दूसरा नाम क्या है, धोवन सोडा। इसका रासायनिक नाम क्या होता है, सोडियम कार्बोनेट, ठीक है। रासायनिक सोडा मतलब वॉशिंग सोडा का दूसरा नाम क्या है, धावन सोडा। इसका रासायनिक नाम क्या है, सोडियम कार्बोनेट। इसका सूत्र क्या होता है, N A two C O three, और इसमें क्या होता है, into ten H two O लग जाता है, ठीक है, टेन एच टू ओ लग जाता है। तो आप लोग को याद रखना है कि वॉशिंग सोडा किसे बोलते हैं, तो धावन सोडा को ही वॉशिंग सोडा बोलते हैं, या फिर धावन सोडा को ही वॉशिंग सोडा बोलते हैं, या फिर वॉशिंग सोडा को ही धावन धोवन सोडा बोलते हैं, ठीक है। इसका रासायनिक सूत्र फार्मूला नाम क्या है, तो सोडियम कार्बोनेट होता है। इसका सूत्र क्या है, तो N A two C O three into ten H two O होता है, ठीक है। आपसे एक बार क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि इसका सूत्र जो होता है इसमें कितना रिक्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर है, ठीक है। तो रिक्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर के कितने अणु है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप लोग इसमें देख सकते हैं कितने अणु इसके साथ लगा हुआ है, तो दस। तो आप लोग को क्या बताना है, रिक्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर टेन है वॉशिंग सोडा में, ठीक है। और वॉशिंग सोडा में जो होता है इसको धावन सोडा बोलते हैं, ठीक है। आप लोग को इससे रिलेटेड जो भी था मैं बता दिया। और आप लोग को ये कंफ्यूज नहीं करना है कि सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट में, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट को हम लोग बोलते हैं आपका जाके सोडियम बाइकार्बोनेट को हम लोग बोलते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट को हम लोग क्या बोलते हैं, बेकिंग सोडा बोलते हैं, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट को हम लोग बेकिंग सोडा बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर सोडियम कार्बोनेट की बात हो रही है तो इसको बोलते हैं हम लोग वॉशिंग सोडा या फिर धावन सोडा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो नेक्स्ट है जिप्सम। जिप्सम से भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। और जिप्सम का जो होता है आपका रासायनिक नाम वह होता है कैल्शियम सल्फेट। कैल्शियम सल्फेट को ही जिप्सम बोलते हैं। और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो C A S O four into two H two O होता है, ठीक है। इसमें रिक्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर दो होता है, उसके दो अणु होते हैं, ठीक है। तो आपका जो है जिप्सम का सूत्र रासायनिक नाम क्या हो गया तो कैल्शियम सल्फेट, और इसका सूत्र क्या हो गया तो C A S O four into two H two O, ठीक है। और इसी को जब हम हीट कर देते हैं, कैल्शियम मतलब कि जिप्सम को ही जब हीट करते हैं तो क्या होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण होता है, ठीक है। आगे हम लोग पढ़ेंगे प्लास्टर ऑफ पेरिस, तो चलिए देखते हैं आगे। आगे आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। अब प्लास्टर ऑफ पेरिस की बात कर रहे हैं तो इसका जो होता है रासायनिक नाम क्या होता है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट होता है, ठीक है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट को बोलते हैं हम लोग प्लास्टर ऑफ पेरिस। आप लोग को ध्यान में रखना है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, ठीक है। इसका सूत्र क्या होता है तो सी ए एस ओ फोर का whole two into H two O होता है, ठीक है। सी ए एस ओ फोर का whole two into H two O होता है आपका इसका रासायनिक सूत्र, ठीक है। आपका को इस तरह से भी आपको सूत्र देखने को मिल जाएगा, C A S O four, C A S O four into half H two O, ठीक है, इंटू हाफ एच टू ओ, ठीक है, C A S O four into half H two O. अधिकतर आपको ये फार्मूला देखने को मिलते हैं, C A S O four into half H two O. तो आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिएगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम दो, रासायनिक फॉर्मूला दो तरह से दे सकते हैं, एक तो C S O four का whole two into H two O और दूसरा है आपका C S O four into half H two O, ठीक है। और प्लास्टर ऑफ पेरिस को ही हम लोग क्या बोलते हैं, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट बोलते हैं। और इसका निर्माण कैसे होता है, तो जब जिप्सम को गर्म करते हैं तो जिप्सम को गर्म करते हैं तो उससे हम लोग का प्राप्त होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। और इसका उपयोग हम लोग करते हैं कहाँ पर, तो कहीं पर हड्डी उड्डी जोड़ने के लिए प्लास्टर करने में प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग करा किया जाता है, या फिर मूर्ति मूर्ति बनाने में प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। तो ये सब जगह हम लोग प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट आपके पास भारी जल, तो भारी जल, ठीक है, भारी जल जो होता है, एक होता है जल तो उसको बोलते हैं एच टू ओ, जिसमें कि हाइड्रोजन का उपयोग किया जाता है। और भारी जल जो होता है हाइड्रोजन का ही एक समस्थानिक होता है ड्यूटेरियम, तो ड्यूटेरियम का ही उपयोग करके भारी जल का निर्माण किया जाता है, आप लोग को याद रखना है। और इसको जो होता है भारी जल को ही हम लोग क्या बोलते हैं, ड्यूटेरियम ऑक्साइड, ठीक है, क्या बोलते हैं, ड्यूटेरियम ऑक्साइड बोलते हैं। और हम लोग जल को सिंपली क्या बोलते हैं, हाइड्रोजन ऑक्साइड, तो इसी प्रकार उसी का समस्थानिक है ड्यूटेरियम, तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं भारी जल को ड्यूटेरियम ऑक्साइड, ठीक है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड को ही भारी जल बोला जाता है। और इसका उपयोग कहाँ है, तो प्रशीतक के रूप में हम लोग इसका उपयोग कर सकते हैं। प्रशीतक का मतलब समझ रहे होंगे ठंडक के रूप में इसका उपयोग, जैसे कि न्यूक्लियर रिएक्टर वगैरह में आप लोग कर सकते हैं इसका उपयोग कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं प्रशीतक के रूप में भारी जल का, ठीक है। और इसका सूत्र क्या होता है, तो डी टू ओ, जैसे कि जल का सूत्र होता था एच टू ओ, ठीक है, उसी प्रकार इसका जो सूत्र होता है डी टू ओ होता है, ठीक है। जल का क्या होता था, एच टू ओ होता था, एच टू ओ। और इसका अणुभार आपका अगर देखें तो आपका इसका होता था अठारह होता था इसका अनुभार, ठीक है, इसका भार कितना होता था अठारह, लेकिन यहाँ पर डी टू ओ का भार कितना हो जाएगा आपका बीस हो जाएगा। आप लोग को ये भी क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में कि डी टू ओ का अनुभार कितना होता है या फिर भारी जल का अनुभार कितना होता है, तो बीस होता है, यानी कि ट्वेंटी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस क्वेश्चन से जो कुछ भी आपके पूछे जाते हैं एग्जाम में वो मैं बता दिया हूँ कि भारी जल को ड्यूटेरियम ऑक्साइड बोलते हैं, इसका उपयोग होता है प्रशीतक के रूप में, कूलेंट के रूप में, और इसका जो होता है सूत्र डी टू ओ होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो नेक्स्ट है आपका सुहागा। सुहागा, सुहागा को हम लोग बोरेक्स बोलते हैं, और कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया है कि सुहागा किसे किसे कहते हैं, तो बोरेक्स को बोलते हैं, ठीक है। या फिर बोरेक्स को ही सुहागा बोलते हैं या सुहागा को बोरेक्स बोलते हैं, ऐसा घुरा फिरा के क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। और इसका जो होता है सूत्र क्या होता है, तो N A two B four O seven into seven ten H two O होता है, ठीक है। तो आपसे एक दो बार कभी कभी जो है आपका फॉर्मूला भी सूत्र भी पूछ लिए जाते हैं, तो आप लोग सूत्र भी याद रखिए कि सुहागा को बोरेक्स बोलते हैं और इसका सूत्र होता है N A two B four O seven into ten H two O होता है, ठीक है। और बोरेक्स जो है इसका उपयोग ब्राजिंग में किया जाता है, ब्राजिंग आप लोग समझ रहे होंगे, तो उसमें इसका बोरेक्स का प्रयोग किया जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, इससे ज़्यादा आपका इससे क्वेश्चन नहीं बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Chile saltpetre. Chile saltpetre के कभी कभी आपसे फार्मूला पूछे जाते हैं। चिली सॉल्ट पीटर को हम लोग सोडियम नाइट्रेट बोलते हैं, ठीक है। तो बोला जाता है, बोला जाता है कि चिली सॉल्ट पीटर किसे बोला, किसे कहते हैं, और आपके ऑप्शन में दे दीजिएगा सोडियम नाइट्रेट, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट आपका दे दिया जाएगा इस तरह से, ठीक है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड या फिर कुछ भी दे दिया जाएगा, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा चिली सॉल्ट पीटर का कौन सा सही होगा आंसर, तो इसका जो होता है सोडियम नाइट्रेट को ही बोलते हैं चिली सॉल्ट पीटर, ठीक है। और इसका सूत्र क्या होता है, N A N O three होता है। N A N O three को बोलते हैं चिली सॉल्ट पीटर, जिसे सोडियम नाइट्रेट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है हमारे पास। तो अगला है एप्सम लवण। एप्सम लवण, एप्सम लवण किसे बोलते हैं, तो मैग्नीशियम सल्फेट को बोलते हैं हम लोग एप्सम लवण। और इसका जो होता है formula M G S O four into seven H two O होता है, ठीक है। एप्सम लवण किसे बोलते हैं, तो मैग्नीशियम सल्फेट को बोलते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है, M G S O four into seven H two O, ठीक है। आपको याद रखना है एप्सम लवण किसे बोलते हैं, मैग्नीशियम सल्फेट को बोलते हैं, ठीक है। इसका सूत्र क्या है, M G S O four into seven H two O. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है हमारे पास कास्टिक सोडा। कास्टिक सोडा किसे बोलते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड को बोलते हैं हम लोग कास्टिक सोडा, ठीक है। सोडियम हाइड्रोक्साइड को कास्टिक सोडा बोलते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है, सबसे पहला बात कि यह क्षारीय होता है और यह बहुत ही प्रबल क्षारीय होता है, ठीक है। सोडियम हाइड्रोक्साइड प्रबल क्षारीय होता है और इसका सूत्र होता है एन ए ओ एच। तो एन ए ओ एच को ही बोलते हैं हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड, जो कि यह बहुत ही ज़्यादा क्षारीय होता है और इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, कास्टिक सोडा। तो कास्टिक सोडा किसे बोलते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड को बोलते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट है क्वार्ट्ज। क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज किसे बोलते हैं, देखिए क्वार्ट्ज एक प्रकार का बालू को ही हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो क्वार्ट्ज किसे बोलते हैं, तो यह एक बालू होता है, ठीक है, यानी कि सैंड। तो सैंड को ही हम लोग क्या बोलते हैं, या फिर बालू को ही क्वार्ट्ज बोलते हैं, ठीक है। और इसका नाम क्या होता है रासायनिक, तो होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड।
तो क्वार्ट्ज किसे बोलते हैं? तो यह एक बालू है और इसका रासायनिक नाम होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड। तो कई बार आपसे पूछा जाता है S I O two, S I O two को क्या बोलते हैं? तो क्वार्ट्ज बोलते हैं या फिर बालू बोलते हैं। और आपका एस आई ओ टू मतलब हो गया सिलिकॉन डाइऑक्साइड। तो क्वार्ट्ज किसे बोलते हैं? बालू को बोलते हैं। इसका सूत्र नाम क्या है क्वार्ट्ज का? तो सिलिकॉन डाइऑक्साइड इसका रासायनिक नाम है। इसका सूत्र क्या है? तो एस आई ओ टू होता है, ठीक है। तो आप लोग को ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है हमारे पास। तो नेक्स्ट है आँसू गैस, ठीक है। आँसू गैस यानी कि आँसू गैस बोलते हैं। जब इसको आंख में पड़ता है तो आंसू आने लगता है, इसलिए इसको बोलते हैं हम लोग आँसू गैस, ठीक है। तो इसका जो होता है क्या होता है रासायनिक नाम? क्लोरो एसिटोफेनॉन। तो पूछा जाएगा कि क्लोरो क्लोरो एसिटोफेनॉन को क्या कहते हैं, तो आप लोग को बताना है आँसू गैस, ठीक है। और या फिर कभी पूछा जाएगा आँसू गैस का जो है दूसरा नाम क्या है, तो इसको बोलते हैं हम लोग क्लोरो एसिटोफिनॉन। इसका सूत्र क्या है? तो C C L three N O two होता है, ठीक है। क्या होता है? C C L three N O two. C C L three N O two को ही हम लोग बोलते हैं क्लोरो एसिटोफिनॉन, जो कि आंसू गैस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है आपके पास श्वेत पोटास। श्वेत पोटास यानी कि व्हाइट पोटास, ठीक है। और इसको हम लोग जो है किसे बोलते हैं? तो पोटेशियम क्लोरेट को बोलते हैं श्वेत पोटास, ठीक है। पोटेशियम क्लोरेट को ही हम लोग बोलते हैं श्वेत पोटास। और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? के सी एल ओ थ्री। श्वेत पोटास जो होता है पोटेशियम क्लोरेट को बोला जाता है और इसका सूत्र होता है के सी एल ओ थ्री। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्या है। तो नेक्स्ट है आपके पास सोरा। सोरा किसे कहते हैं? तो सोरा का आपका जो होता है रासायनिक नाम वह होता है पोटेशियम नाइट्रेट। पोटेशियम नाइट्रेट को बोलते हैं हम लोग सोरा, और पोटेशियम नाइट्रेट का सूत्र है के एन ओ थ्री। सोरा आपका एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि इस पोटेशियम नाइट्रेट को ही बोला जाता है सोरा और इसका सूत्र होता है के एन ओ थ्री। कभी कभी ऐसा भी पूछा जाता है कि पोटेशियम नाइट्रेट का सूत्र क्या होता है, तो आपको बोलना है के एन ओ थ्री, या फिर पोटेशियम नाइट्रेट को दूसरा नाम क्या है, तो क्या है सोरा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है आपके पास लिथार्ज। लिथार्ज, लिथार्ज को हम लोग क्या बोलते हैं? लेड ऑक्साइड, यानी कि लेड ऑक्साइड को ही लिथार्ज बोला जाता है। और इसका सूत्र क्या है? तो पी बी ओ, ठीक है। P B O lead oxide जिसे बोला जाता है, और लेड ऑक्साइड को ही क्या बोलते हैं? लिथार्ज बोलते हैं। तो कभी कभी क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि लिथार्ज किसे कहते हैं, तो आप लोग आंसर लगा के आना है लेड ऑक्साइड, और या फिर उसका फॉर्मूला दे दिया जाए तो आपको टिक लगा के आना है पी बी ओ में, ठीक है, लेड ऑक्साइड में, ठीक है। और लेड का जो ऑक्साइड होता है या एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है, आप लोग को ध्यान में रखना है, कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है कि लेड ऑक्साइड को हम लोग जो बोलते हैं, लेड का ऑक्साइड जो होता है या एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है, यानी कि उभयधर्मी ऑक्साइड, तो आप लोग नोट कर लीजिएगा कॉपी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट है अल्कोहल। और अल्कोहल को ही क्या बोला जाता है? शराब बोला जाता है, ठीक है। अल्कोहल को ही हम लोग क्या बोलते हैं? शराब बोलते हैं। और इसका रासायनिक नाम क्या होता है? इथाइल अल्कोहल। तो इथाइल अल्कोहल कहीं भी देख लीजिए तो इसका मतलब है क्या, वह शराब है, ठीक है। इथाइल अल्कोहल को ही शराब बोला जाता है, या सिंपली इसको अल्कोहल भी बोल देते हैं, ठीक है। तो आप लोग को कहीं भी क्वेश्चन में अगर दिया हुआ है इथाइल अल्कोहल किसे बोलते हैं या फिर शराब किसे बोलते हैं, तो आपको मानना है इथाइल अल्कोहल, या इथाइल अल्कोहल क्या है, तो यह एक शराब है। इसका सूत्र क्या होता है? C two H five O H होता है, ठीक है। इथाइल अल्कोहल का सूत्र क्या होता है? C two H five O H, या फिर शराब का सूत्र क्या होता है? C two H five O H, ठीक है। तो इससे जो क्वेश्चन बन सकते थे मैं यहाँ पर करा दिया हूँ।
अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है सिरका। सिरका सिरका जो कि कई बार आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो सिरका जो होता है यह एक एसिटिक एसिड होता है, ठीक है। सिरका एक एसिटिक एसिड होता है और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है C H three C double O H होता है। सिरका को ही हम लोग बोलते हैं एसिटिक एसिड और इसका रासायनिक सूत्र होता है C H three C double O H. तो कभी कभी अगर आपसे पूछा जाए कि एसिटिक एसिड किसे बोलते हैं तो सिरका को बोलते हैं। एसिटिक एसिड का सूत्र क्या है तो C H three C double O H है, ठीक है। और एसिटिक एसिड जो है या फिर सिरका जो है इसका आपका पीएच मान कितना होता है तो इसका पीएच मान होता है आपका दो, दो से, दो से तीन के बीच में होता है, ठीक है। आपको एग्जैक्ट डाटा पीएच वैल्यू में मिल जाएँगे, ठीक है, जो कि मैं वीडियो में आपको कराऊँ, कराऊँगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट आपके पास सिंदूर। सिंदूर यानी कि भखरा सिंदूर। भखरा सिंदूर जो होता है इसको क्या बोलते हैं हम लोग, मर्क्यूरिक सल्फाइड, ठीक है। यानी कि मर्क्यूरिक सल्फाइड को ही हम लोग बोलते हैं भखरा सिंदूर। और सिंदूर का जो होता है रासायनिक सूत्र होता है एच जी एस। क्या होता है, एच जी एस, यानी कि मर्क्यूरिक सल्फाइड। मर्क्यूरिक सल्फाइड को ही बोलते हैं सिंदूर। तो सिंदूर किसे बोला जाता है, मर्क्यूरिक सल्फाइड को, जिसका सूत्र होता है एच जी एस, ठीक है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है। गाइज आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा और आप लोग को इसी तरह वीडियो अगर आगे भी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाइए और बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँगा आप लोगों तक नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। और वीडियो थोड़ा बनाने में टाइम लगता है, मेहनत लगता है, तो इसीलिए आप लोग को अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा ताकि सभी आपके दोस्त जो है इस वीडियो का लाभ उठा पाए, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं अम्लराज। अम्लराज क्या होता है? अम्लराज जो होता है, अम्लराज हम लोग सल्फ्यूरिक अम्ल को बोलते हैं, ठीक है। अम्लराज सल्फ्यूरिक अम्ल को बोलते हैं, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल को ही अम्लराज बोलते हैं। और इसका सूत्र होता है, एक्चुअली यह होता है कि स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, यानी कि एकदम प्रबल, प्रबल क्या होता है आपका अम्ल होता है। जैसे कि एन ओ ओ एच क्या था, सोडियम हाइड्रोक्साइड एक दुर्बल क्षार था, प्रबल क्षार था, यानी कि स्ट्रॉन्ग बेस था। यहाँ पर होता है सल्फ्यूरिक अम्ल एक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है जिसको अम्लराज बोलते हैं, ठीक है। और इसका सूत्र होता है H two S O four, ठीक है। अम्लराज किसे बोलते हैं, तो सल्फ्यूरिक अम्ल को बोलते हैं और यह एक स्ट्रॉन्ग एसिड है और इसका सूत्र कभी पूछा जाए तो आपको बताना है H two S O four, ठीक है। अब सल्फ्यूरिक अम्ल जब आ रहा है तो इसका बहुत ज़्यादा उपयोग होता है सल्फ्यूरिक अम्ल का, ठीक है। तो हम लोग एक झलक देख लेते हैं कि सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग कहाँ कहाँ है, ठीक है। आप लोग स्क्रीनशॉट भी लेकर के रख सकते हैं, अगर जो आपको लगता है कि इसको हम लोग स्क्रीनशॉट लेके रखना चाहिए तो आप लोग रख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इसका उपयोग, सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग या फिर अम्लराज का उपयोग कहाँ करते हैं। तो सबसे पहले कार की बैटरी में जो आपका एसिड प्रयोग किया जाता है वह सल्फ्यूरिक एसिड ही होता है, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, ठीक है। उर्वरक, उर्वरक के निर्माण में हम लोग जो है सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग करते हैं। विस्फोटक पदार्थ बनाने में, ठीक है, यानी कि एक्सप्लोसिव मटेरियल बनाने में हम लोग जो है अम्लराज यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग करते हैं। डिटर्जेंट उद्योग में भी जो है यानी कि सोडा डिटर्जेंट पाउडर जो होता है उसके उद्योग में भी आपका सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो अम्लराज यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल से जो कुछ भी यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते थे वो मैं आपको करा दिया हूँ, और इससे बाहर आपका एग्जाम में अधिकतर क्वेश्चन कभी कभी पूछ सकते हैं और अधिकतर नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है। कभी कभी तो पूछ ही जाते, पूछ लिए जाते हैं, जो कि आपका जो है अम्लराज का जो है आपका एक स्पेशल topic में आपका मैं करा दूंगा, ठीक है। क्योंकि अम्लराज जो होता है सल्फ्यूरिक अम्ल, इसका बहुत सारे उपयोग वगैरह होते हैं, लेकिन यहाँ जो कुछ भी इंपॉर्टेंट था वो मैं यहाँ पर सारे करा दिया हूँ। एक चीज़ आप लोग और ध्यान में रखिएगा कि अम्लराज जो होता है, जिसको हम लोग सल्फ्यूरिक अम्ल बोलते हैं, यह तीन भाग एच सी एल का, ठीक है, तीन भाग एच सी एल का और एक भाग एच एन ओ थ्री का मिल करके बना होता है, ठीक है, एक भाग एच एन ओ थ्री का मिल करके बना होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोजन नाइट्रेट, ठीक है, एच एन ओ थ्री, ठीक है, तो और एच सी एल, तो तीन भाग एच सी एल और एक भाग जब एच एन ओ थ्री को मिला देते हैं तो वह बन जाता है अम्लराज, और इसको बोलते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल, जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड है। इसका सूत्र होता है H two S O four. इसका उपयोग होता है कार की बैटरी में, उर्वरक के निर्माण में, विस्फोटक पदार्थ में और डिटर्जेंट उद्योग में, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अगला है आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड को और क्या बोलते हैं, हाइड्रोजन पेरोक्साइड का रासायनिक नाम हाइड्रोजन पेरोक्साइड ही होता है, और इसका सूत्र क्या होता है तो एच टू ओ टू होता है, ठीक है। इसका सूत्र क्या होता है, एच टू ओ टू होता है, और यह जो होता है आपका रिड्यूस, रिड्यूसिंग एजेंट और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, यानी कि अभिकारक और ऑक्सीकारक दोनों की तरह कार्य करता है। आप लोग को ये भी याद रखना है। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो होता है इसका रासायनिक नाम हाइड्रोजन पेरोक्साइड ही होता है, इसका सूत्र होता है एच टू ओ टू होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अगला है साधारण लवण, जो कि हम लोग घर में प्रयोग करते हैं जिस नमक का, उसी को बोला जाता है साधारण लवण। और साधारण लवण को क्या बोलते हैं हम लोग, नमक, यानी कि नमक को ही हम लोग जो है साधारण लवण बोलते हैं। और इसका जो होता है रासायनिक नाम वह होता है सोडियम क्लोराइड, ठीक है। सोडियम क्लोराइड इसका रासायनिक नाम होता है और इसका सूत्र होता है N A C L. N A C L जो कि सोडियम क्लोराइड का सूत्र है और इसी को ही साधारण लवण या फिर नमक बोला जाता है, ठीक है। और यह एक उदासीन यौगिक होता है, एन ए सी एल एक उदासीन यौगिक होता है, नमक एक उदासीन यौगिक होता है, जिसका पीएच मान होता है सात, यानी कि न ही एसिड न ही क्षार, वह एक उदासीन है, इसलिए इसका नमक का पीएच मान कितना होता है, सात होता है। इसको नोट कर लीजिएगा, या फिर कभी पूछा जाए कि एन ए सी एल का पीएच मान क्या होता है तो सात होता है, क्योंकि एन ए सी एल को ही नमक बोलते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं आप नेक्स्ट क्या है। अगला है शुष्क बर्फ। शुष्क बर्फ बहुत बार इससे क्वेश्चन पूछा गया है। तो शुष्क बर्फ किसे बोलते हैं, तो ड्राई आइस होता है, यह एक ड्राई आइस होता है। शुष्क बर्फ एक होता है ड्राई आइस, जिसको बोलते हैं सूखा बर्फ, ठीक है। और यह जो होता है कार्बन डाइऑक्साइड का बना होता है, ठीक है।
किसका होता है? कार्बन डाइऑक्साइड का होता है, ठीक है। शुष्क बर्फ कार्बन डाइऑक्साइड का होता है, जिसको बोलते हैं सी ओ टू। तो आपका जो है सी ओ टू, थोड़ा सा यहाँ पर एक जरा मिसप्रिंट क्या हुआ है कि शुष्क बर्फ को जो है कार्बन डाइऑक्साइड तो नहीं बोलते हैं, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। आप लोग को याद रखना है कि कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बल्कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, यानी कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं। ये होता है ठोस carbon dioxide, solid carbon dioxide जिसको बोलते हैं, ठीक है, सॉलिड सी ओ टू, ठीक है। तो शुष्क बर्फ किसे बोलते हैं? ड्राई आइस को बोलते हैं, जो कि एक ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है और इसका सूत्र होता है सी ओ टू। तो आप लोग को ध्यान में रखना है कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड किसे बोलते हैं, तो शुष्क बर्फ को बोलते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अगला है यूरिया, जिसका नाम हो, सूत्र होता है N H two C O N H two. और इसी बार यह इसका सूत्र पूछा गया था एग्जाम में रेलवे का कि यूरिया का सूत्र क्या होता है, तो N H two C O N H two होता है, ठीक है। शुरू में एन एच टू, लास्ट में एन एच टू और बीच में सी ओ। तो आप लोग को इस तरह से याद रखना है, N H two C O N H two urea का सूत्र होता है, ठीक है। और इसका जो होता है बेंजीन, बेंजीन का सूत्र क्या होता है? अब देखिए बेंजीन का सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। बेंजीन का सूत्र क्या होता है? C six H six. Urea का सूत्र क्या होता है? N H two C O N H two और बेंजीन का सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। आप लोग को दोनों को याद रखना है क्योंकि दोनों को जो है आपका फॉर्मूला ही पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो अगला है चीनी। चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है? आप लोग को याद रखना है। चीनी का रासायनिक सूत्र होता है C six H twelve O six, ठीक है। क्या होता है चीनी का रासायनिक सूत्र? C six H twelve O six होता है चीनी का रासायनिक सूत्र। चीनी का रासायनिक सूत्र होता है ग्लूकोज। ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र होता है C six H twelve O six, ठीक है। C six H twelve O six होता है ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र। चीनी का रासायनिक सूत्र होता है, आप लोग को कंफ्यूजन में एकदम मत होना है, ठीक है। चीनी का रासायनिक सूत्र होता है सी ट्वेल्व एच बाईस ओ एलेवन और ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र होता है C six H twelve O six. तो चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सी ट्वेल्व एच बाईस ओ एलेवन और ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र होता है C six H twelve O six, ठीक है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट। तो अगला है आपका अब यहाँ पर क्वेश्चन सेट, ठीक है। आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोग जो है पूरे सारे जो भी इम्पोर्टेंट फार्मूला था पचास, वो मैं जो कराया हूँ आप लोग अच्छे से देखे होंगे, ठीक है। और अगर आप लोग अच्छे से देखे होंगे तो जो मैं यहाँ पर क्वेश्चन सेट इंक्लूड किया हूँ ये आप लोग के लिए जो है जो कि बहुत फ़ायदे होने पहुँचाने वाली है आप लोग के एग्जाम में, आप लोग इसको अच्छे से ज़रूर कर पाएंगे, ठीक है। क्योंकि जो कुछ मैं बताया हूँ वो topic में उसी से रिलेटेड यहाँ पर जो है आपका क्वेश्चन सेट यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, ठीक है।
तो आप लोग अब सेट को आसानी से लगा सकते हैं, आसानी से आप लोग आंसर कर सकते हैं, ठीक है। आप लोग बताइएगा कि आंसर इसका क्या होगा। आप लोग पहले अपने से देख लीजिएगा आंसर क्या होगा वीडियो को पॉज करके, क्योंकि मैं यहाँ पर तो तीन सेकंड का टाइम दूंगा और बताऊंगा ही इसका आंसर, लेकिन फिर भी आप लोग अपने से इसका आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तभी आप लोग को जो है एग्जाम में आसानी से इसको लगा पाइएगा, इसका आंसर सही कर पाइएगा, ठीक है। और गाइज मैं एक बार फिर आप लोग को बोल देता हूँ कि आप लोग नए हैं तो चैनल से जुड़ जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि इसी तरह का वीडियो आप लोग को मिलता रहेगा, ठीक है। और आप लोग जो है चैनल को लाइक करना, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और शेयर करना ना भूलिएगा, ठीक है। और आप लोग को जो है एग्ज़ाम में इससे ही क्वेश्चन घुरा फिरा के देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आज का पहला यहाँ पर जो है प्रश्न है इस टॉप इस वीडियो का, जिस जो कि आपका ट्वेंटी क्वेश्चन का जो सेट है उसमें प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है, ठीक है। आप लोग को बताना है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? Calcium hydrate, option number one है calcium hydrate, option number two है calcium sulphate hydrate, option number C है आपका कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, या फिर आपका है कैल्शियम सल्फेट। तो बताइए कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? Calcium hydrate, calcium sulphate hydrate, calcium sulphate या फिर कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। तो मैं यहाँ पर आपका आंसर बता देता हूँ कि इसका जो होता है रासायनिक सूत्र यानी कि रासायनिक नाम क्या होता है, यह होता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, ठीक है। क्या होता है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट इसका सही आंसर है, ठीक है। तो आप लोग का डी नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। और आप लोग अगर वीडियो को अच्छे से देखे होंगे तो इसका आंसर ज़रूर लगा पाएंगे, और अगर नहीं देखे अच्छे से तो फिर एक बार अच्छे से पहले वीडियो को देख लें, उसके बाद ही सेट लगाए, तभी सेट लगाने का फ़ायदा आपको मिलेगा। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि अगर आप लोग को इसका पीडीएफ फाइल चाहिए यानी कि पीडीएफ चाहिए पूरे वीडियो का, तो आप लोग जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं या फिर व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप से आप लोग जुड़ सकते हैं, उसमें बहुत से बच्चे जुड़े हुए हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, धोवन सोडा, धोवन सोडा का दूसरा किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो धोवन सोडा जो होता है तो उसको दूसरा और किस नाम से जाना जाता है आप लोग को यहाँ पर बताना है, और इसको मैं बहुत ही अच्छे से बताया था, ठीक है। पहला है आपका सोडियम बाइकार्बोनेट, दूसरा है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, तीसरा है आपका सोडियम कार्बोनेट, और एक है आपका सोडियम क्लोराइड। तो बताइए कि धोवन सोडा का दूसरा की क्या नाम है, आप लोग को ये बताना है। सोडियम बाइकार्बोनेट है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, सोडियम क्लोराइड है या फिर सोडियम कार्बोनेट है। तो धोवन सोडा हम लोग बताए थे क्या होता है, धोवन सोडा यानी कि वॉशिंग सोडा जिसको हम लोग कपड़ा साफ में साफ करने में प्रयोग करते हैं।
उसी को बोला जाता है धोवन सोडा। और उसको हम लोग क्या, किस नाम से जानते हैं? सोडियम कार्बोनेट के नाम से जानते हैं, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट के नाम से जानते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है? N A two C O three, sodium carbonate, N A two C O three, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? धोवन सोडा बोलते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अगला है, शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? तो शुष्क बर्फ के बारे में मैं बता चुका हूँ किसे कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए मीथेन को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है, option number C carbon dioxide को कहा जाता है, या फिर सोडियम क्लोराइड को कहा जाता है। तो बताइए कि शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? मीथेन को कहा जाता है, सोडियम कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है, सोडियम क्लोराइड को कहा जाता है, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। तो मैं बता देता हूँ इसका आंसर। आप लोग जो है पहले इसको अगर नहीं पता है तो आप लोग पॉज करके बताइए आंसर को, ठीक है। अपने मन में सोच लीजिए, उसके बाद आंसर को जानने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। और नहीं हो रहा है तो फिर से एक बार वीडियो को पीछे जाके देखिए। तो इसका सूत्र आंसर हो जाएगा आपका सोडियम का कार, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग क्या बोलते हैं? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग क्या बोलते हैं गाइज? आपका शुष्क बर्फ, ठीक है। सोडियम ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग बोलते हैं शुष्क बर्फ बोलते हैं, ठीक है। शुष्क बर्फ जिसे सोडियम ठोस कार्बन डाइऑक्साइड बोला जाता है, इसका सूत्र होता है सी ओ टू, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, लफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या होता है? तो लफिंग गैस जो जिसे हम लोग हंसाने वाली गैस बोलते हैं, इसका रासायनिक नाम क्या होता है आप लोगों को बताना है। क्लोरोपिक्रिन या फिर नाइट्रस ऑक्साइड या फिर नाइट्रोजन ऑक्साइड या फिर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है। बताना है nitrogen oxide, nitrogen dioxide, nitrous oxide या फिर क्लोरोप्रीन, क्लोरोपिक्रिन बोलते हैं। लफिंग गैस को क्या बोला जाता है बताइए। तो लफिंग गैस को गाइज बोला जाता है आपका नाइट्रस ऑक्साइड। क्या बोला जाता है? नाइट्रस ऑक्साइड को हम लोग बोलते हैं लफिंग गैस, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट आपके पास बेकिंग सोडा और को और किस नाम से जाना जाता है? तो बेकिंग सोडा को और किस नाम से जाना जाता है? यह topic में मैं अच्छे से कराया हूँ कि बेकिंग सोडा क्या है नहीं है, ये सारे कुछ मैं बता दिया हूँ। तो बेकिंग सोडा को और किस नाम से जाना जाता है? Option number A sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbonate, option number B खाने वाला सोडा, ऑप्शन नंबर डी सभी, या फिर option number C sodium bicarbonate. तो बताइए कि बेकिंग सोडा को और किस नाम से जाना जाता है? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के नाम से जाना जाता है, या फिर खाने वाला सोडा इसको बोला जाता है, या फिर इसे सोडियम बाइकार्बोनेट बोला जाता है, या फिर सभी बोल सकते हैं हम लोग। तो हम वीडियो में ही आप लोग को बता चुके थे कि बेकिंग सोडा जो होता है एक खाने वाली सोडा होता है। क्या होता है? एक खाने वाली सोडा को बेकिंग सोडा बोलते हैं, जिसका घर में हम लोग खाना बनाने में बनाते हैं तो उसमें कभी-कभी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। या फिर आप लोग देखे होंगे पाव रोटी वगैरह बनाने में बेकिंग सोडा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है।
बेकिंग पाउडर का प्रयोग किया जाता है। तो बेकिंग सोडा जो होता है एक प्रकार के खाने वाला सोडा होता है और इसे हम लोग सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं, क्योंकि इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को ही सोडियम बाइकार्बोनेट भी बोला जाता है, ठीक है। तो इसीलिए सोडियम बेकिंग सोडा जो होता है एक सोडियम बाइकार्बोनेट भी बोल सकते हैं इसको, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोल सकते हैं इसको, और खाने वाला सोडा भी बोल सकते हैं। और इसीलिए जो है क्या बोलेंगे इसको, इनमें से सभी, यानी कि सभी आंसर सही है, ठीक है। और आपका इसका सूत्र क्या होता है, तो N A H C O three, ठीक है, N A H C O three होता है आपका जाके बेकिंग सोडा का सूत्र। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्या है। तो अगला क्वेश्चन आपके पास है, भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है। तो आप लोग को उम्मीद करता हूं कि आप लोग अगर पीछे वीडियो को अच्छे से देखे होंगे तो आसानी से क्वेश्चन का आंसर जरूर लगा पा रहे होंगे। तो चलिए बताइए कि भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है। सी ए ओ यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, या फिर D two D O two, ठीक है, ड्यूटेरियम डी ओ टू, या फिर C O two carbon dioxide, या फिर डी टू ओ, ठीक है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। तो बताइए भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है। हम बताए थे भारी जल के बारे में और भारी जल का रासायनिक सूत्र के बारे में बताए थे, इसका अनुभार ही बोले थे कि भारी जल का अनुभार कितना होता है, बीस होता है। तो बताइए कि भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो भारी जल का रासायनिक सूत्र होता है गाइस डी टू ओ। क्या होता है, डी टू ओ को बोलते हैं हम लोग भारी जल। और आपका ऑप्शन नंबर जो है क्या होगा, कौन सा सही होगा, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा, डी टू ओ। या एक जो होता है क्या होता है, भारी जल होता है। कैल्शियम ऑक्साइड को हम लोग क्या बोलते थे, कैल्शियम ऑक्साइड को बोलते थे हम लोग कली चूना, यानी कि बिना बुझा हुआ चूना बोलते थे, ठीक है। और ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या बोलते हैं, शुष्क बर्फ बोला जाता है। लेकिन यहाँ पर दिया भारी जल, तो इसका रासायनिक सूत्र होगा डी टू ओ, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट आपका क्या है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है। तो आप लोगों को बताना है कि विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है। हम बता चुके थे इसका रासायनिक नाम क्या है। तो ऑप्शन नंबर ए है आपके पास nitric acid, option number B है जिंक ऑक्साइड, सी है ब्लीचिंग पाउडर, डी है पोटेशियम क्लोराइड। तो बताइए कि विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है, नाइट्रिक एसिड है या फिर जिंक ऑक्साइड है या फिर पोटेशियम क्लोराइड है या फिर ब्लीचिंग पाउडर है। तो गाइज इसका जो आंसर होगा, विरंजक चूर्ण हम लोग किसे बोलते हैं, ब्लीचिंग पाउडर को, ठीक है। ब्लीचिंग पाउडर को हम लोग बोलते हैं विरंजक चूर्ण, ठीक है। तो इसका ऑप्शन डी जो होगा सही आंसर होगा ब्लीचिंग पाउडर। और विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होता है, तो C A O C L two होता है, ठीक है, C A O C L two. और यह जो होता है कभी कभी कीटनाशक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट आपका बिना बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या है। तो बताइए कि बिना बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या है, C A C O three, C A O H का whole two, C A O C L two या फिर सी ए ओ। तो बताना है आप लोगों को कि बिना बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या है। आप लोग अगर वीडियो को अच्छे से देखे होंगे तो आप लोग को मज़ा आ रहा होगा और आप लोग अच्छे से वीडियो कर पा रहे होंगे, इतना मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों से, ठीक है।
तो बिना बुझा हुआ चूना जो होता है यह एक कैल्शियम ऑक्साइड होता है। हम अभी भी बताया कि कैल्शियम ऑक्साइड को बोलते हैं हम लोग बिना बुझा हुआ चूना। किसे बोलते हैं? कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ, जिसे बोलते हैं हम लोग बिना बुझा हुआ चूना, ठीक है। और अगर सी ए ओ एच का हॉल टू का बात करते हैं तो यह हो जाता है बुझा हुआ चूना, जिसे भखरा चूना बोलते हैं। और जब बिना बिना बुझा हुआ चूना, जैसे कि कली चूना जिसको बोलते हैं सी ए ओ, और इसको जब पानी में डाल देते हैं तो भखरा चूना का निर्माण होता है, ठीक है। और कैल्शियम कार्बोनेट जो कि ए नंबर ऑप्शन में दिया है C S C O three, या किसका सूत्र होता है? तो मार्बल का सूत्र होता है या फिर संगमरमर का सूत्र होता है, ठीक है। और ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र डी नंबर में दिया हुआ है C A O C L two, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। अगला क्वेश्चन है साधारण नमक कहते हैं, किसे कहते हैं? Option number A sodium chloride को, option number B sodium nitrate को, option number D sodium carbonate को, या फिर option number C sodium sulphide को। तो बताइए साधारण नमक किसे कहा जाता है? सोडियम क्लोराइड को, सोडियम नाइट्रेट को, सोडियम सल्फाइड को, या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट। तो गाइज इसका जो सही आंसर होगा वह होगा सोडियम क्लोराइड, ठीक है। सोडियम क्लोराइड को हम लोग क्या बोलते हैं? सोडियम क्लोराइड को हम लोग क्या बोलते हैं? आपका साधारण लवण बोला जाता है, ठीक है। और इसी को ही नमक बोलते हैं, साधारण नमक इसी को ही बोलते हैं, ठीक है। किसको बोलते हैं? आपका सोडियम क्लोराइड को, ठीक है। इसका सूत्र क्या होता है मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, एन ए सी एल, और यह जो होता है उदासीन होता है, ठीक है, उदासीन होता है, यानी कि इसका पी एच मान जो होगा सेवन होगा, ठीक है। पी एच मान कितना हो जाएगा? सेवन हो जाएगा, ठीक है, इसीलिए उदासीन होता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अम्लराज, जिसको बोलते हैं एक्वारेजिया इंग्लिश में। तो कभी कभी डायरेक्ट आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, अम्लराज न दे करके एक्वारेजिया बोल देता है, ठीक है। जैसे हम लोग इसको हम लोग जो है H two S O four को बोलते हैं अम्लराज, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल को, जो किसका किसका मिश्रण होता है, तो तभी हम लोग बताए थे किसका किसका मिश्रण होता है, इस वही आपको यहाँ पर बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए है तीन भाग एच सी एल और एक भाग एच एन ओ थ्री को बोलते हैं अम्लराज या फिर एक्वारेजिया, या फिर एक भाग एच सी एल तीन भाग एच एन ओ थ्री को बोलते हैं अम्लराज, या फिर H C L N O N A C L का मिश्रण को बोलते हैं अम्लराज, या फिर एच सी एल और H two S O four के मिश्रण को बोलते हैं एक्वारेजिया। तो बताइए कि इसका आंसर कौन सा होगा। तो मैं यहाँ पर आप लोग को इसका आंसर बता देता हूँ। जब तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है, यानी कि एच सी एल ले लेते हैं और एक भाग हाइड्रोजन नाइट्रेट यानी कि एच एन ओ थ्री ले लेते हैं और इसको जब हम लोग मिक्स कर देते हैं, ठीक है, तो यह बन जाता है अम्लराज। तो आप लोग को डायरेक्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि अम्लराज जो होता है किसका किसका मिश्रण होता है, तो यह होता है तीन भाग एच सी एल और एक भाग एच एन ओ थ्री, ठीक है, और इसी को H two S O four भी बोलते हैं, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है। और इसका कभी कभी पूछा जाता है अम्लराज का उपयोग, तो अम्लराज का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो सोना, ठीक है, आप लोग को याद रखना है, सोना या फिर प्लेटिनम, सोना या फिर प्लेटिनम, ठीक है, सोना या फिर प्लेटिनम को पिघलाने में इसका प्रयोग किया जाता है। सोना या प्लेटिनम को पिघलाने में अम्लराज का प्रयोग किया जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है, भारी जल का रासायनिक नाम क्या होता है? तो आपको ऑप्शन बताना है potassium hydroxide, deuterium oxide, sodium sulphate और हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो बहुत बार इसका मैं आंसर और चर्चा में कर चुका हूँ, तो आप लोग बताइए कि भारी जल का रासायनिक नाम क्या होता है। तो गाइस भारी जल का रासायनिक नाम होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड, ठीक है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड इसका सूत्र होता है डी टू ओ और इसका अणुभार होता है ट्वेंटी, ठीक है, और यह एक हाइड्रोजन का समस्थानिक होता है, ठीक है। तो इसका सूत्र क्या हो जाएगा, ड्यूटेरियम ऑक्साइड, जिसको हम लोग भारी जल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हरा कशिश किसे कहते हैं। तो आप लोग अगर वीडियो अच्छी देखें, अच्छे से देखे होंगे तो हरा कशिश किसे कहते हैं जरूर बता देंगे। हम लोग एक बताए थे उजला थोथा, एक नीला कशिश और एक हरा कशिश, ठीक है। तो आप लोग बताना है यहाँ पर हरा कशिश किसे कहते हैं। Option number A ferrous sulphate, option number दो जिंक सल्फेट, ऑप्शन नंबर तीन सोडियम सल्फेट, ऑप्शन नंबर चार कॉपर सल्फेट। तो बताइए कि हरा कशिश किसे कहते हैं। तो ऐसे मैं यहाँ पर अभी तीनों क्वेश्चन का जवाब यहाँ पर ही इंक्लूड मैं कर दिया हूँ और आपको मैं बता भी दूंगा। तो हरा कशिश आपको बोलना है, हरा कशिश कभी आ जाए तो बताना है फेरस सल्फेट। क्या बताना है, फेरस सल्फेट, ठीक है। अगर बत-, आपका आ जाए उजला, आपका आ जाए अगर उजला थोथा, ठीक है, उजला थोथा, तो आप लोग को बताना है जिंक सल्फेट, ठीक है। आपका आ जाए अगर नीला कशिश या फिर नीला सल्फेट, नीला थोथा, ठीक है, तो आप लोग को बताना है कॉपर सल्फेट। लेकिन यहाँ पर पूछा है हरा कशिश, तो आप लोग को हरा कशिश के लिए उत्तर क्या बताना है, फेरस सल्फेट, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो नेक्स्ट जो है आपका बीस सेट का जो क्वेश्चन था गाइज, यही इसी वीडियो के यह लास्ट क्वेश्चन था। और आप लोग अगर देखे होंगे अच्छे से वीडियो तो आप लोग ज़रूर कर पाए होंगे ये सारे क्वेश्चन। और आप लोगों को उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को यह वीडियो जो है बहुत ही मज़ा, मज़ेदार लगा होगा, ठीक है। और आप लोग को जो है सारे जो कुछ भी डाउट, डाउट होंगे फार्मूला या फिर कंपाउंड से रिलेटेड, वो सारे आप लोग का ख़त्म हो गए होंगे। और आप लोग को अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल पर बने रहिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा, ठीक है। तो थैंक यू गाइज, आपको, आप लोगों को thanks for watching my video, ठीक है। And subscribe please, like please and share also please, ठीक है। तो आप लोग अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग को अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक करना ना भूलिएगा और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा हमारे वीडियो को, ताकि सभी देख पाएँ और सभी को इसका लाभ मिल सके, ठीक है। तो आप लोग को जो है इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। चलिए अब इस वीडियो का समाप्त करते हैं और अब अगले वीडियो लेकर के मैं कल आने वाला हूँ। और आप लोग को जो है इसी चैनल पर बने रहना है और नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए और बेल आइकन को दबा लेना है, ठीक है। तो थैंक यू गाइज।